हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Archana Jain और the queen of kitchen में आपका स्वागत है। चलिए आज बनाते हैं बिस्कुट जैसे एकदम खस्ता शक्करपारे, जो मुंह में डालते ही घुल जाएंगे, इतने खस्ता बनेंगे। तो जैसे कि हलवाई लोग बनाते हैं, होटल में मिलते हैं, वैसे ही शक्करपारे आज हम घर पर बनाएंगे एकदम आसान तरीके से। तो इस diwali shakkar pare की इस रेसिपी को आप ज़रूर ज़रूर ट्राई करिए और रेसिपी अच्छी तरह से समझने के लिए वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिए, जिससे कि आपके जो शक्करपारे हैं ना तो फटेंगे और ना बिल्कुल भी ऑयली बनेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं इसकी रेसिपी, लेकिन पहले रिक्वेस्ट करती हूँ आपसे कि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन के ऑल बटन पर क्लिक करिए। सो देखिए यहाँ पर हमने लिया है सबसे पहले आधा कप चीनी और इसमें मैं ऐड कर रही हूँ आधा कप घी। अब क्या करना है हमें, इन दोनों चीज़ों को एकदम बढ़िया सा क्रीमी टेक्सचर आने तक फेंटना है। चीनी के साथ घी को इस तरह से फेंटते हैं तो घी जो है बिल्कुल लाइट हो जाता है, तो आपके जो शक्करपारे हैं वो भी खाने में लाइट और बिल्कुल खस्ता बनेंगे। देखिए अब ये लाइट एंड वाइट हो गया है। तो अब मैं इसमें ऐड करूँगी हाफ कप दूध। दूध को भी हमें इसके साथ अच्छे से मिक्सअप करना है। अब दूध अच्छे से मिक्सअप होने के बाद में हमें इसमें ऐड करना है लगभग वन फोर्थ टीस्पून नमक। नमक ऐड करने से शक्कर पारों की जो टेस्ट होती है वो और भी इन्हेंस होगी। और देन हमें इसमें ऐड करना है थोड़ा थोड़ा ऑल पर्पस फ्लावर यानी कि मैदा। तो अभी मैं इसमें दो कप मैदा ऐड कर रही हूँ और देखिए मिश्रण अभी भी थोड़ा पतला है, मतलब इसमें हमें और भी मैदे की ज़रूरत है, तो और एक कप मैदा मैं इसमें ऐड करूँगी। तो जितना घी, दूध और चीनी हमने ली थी उसमें हमें टोटली तीन कप मैदे की ज़रूरत होगी एक बढ़िया सा डो बनाने के लिए। और बस इस तरह से हमारा जो आटा है बिल्कुल रेडी हो जाएगा। तो एक बार आटे को लगा लें तो उसके बाद हम इसे करीबन दस मिनट तक छोड़ देंगे रेस्ट पर। और 10 मिनट बाद आप देख पाएंगे कि आपका जो डो है एकदम बढ़िया सा सेट हो गया है। तो अब हमें इसकी तीन लोइयों में इसे डिवाइड करना है, क्योंकि अब हम इसे बेलेंगे तो रोटी जितना पतला नहीं बेलना है, मतलब आप जानते हैं जैसे कि शक्करपारे थोड़े मोटे होते हैं, तो जितने मोटाई में आपको शक्करपारे बनाने हैं उतनी मोटाई में आप ये जो रोटी है इसे बेल लीजिए। तो आज मैं बिल्कुल बिस्कुट जैसे शक्करपारे बना रही हूँ, तो इसलिए मैं ये जो रोटी है न ज़्यादा पतली न ज़्यादा मोटी बेलूँगी। तो देखिए इसकी थिकनेस जो है आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब आप यहाँ पर चाहें तो इसे स्क्वायर में काट सकते हैं जैसे कि रेगुलर शक्करपारे होते हैं, लेकिन मेरे पास ये हार्ट शेप का जो कुकी कटर है मैं उससे आज ये शक्करपारे बनाऊंगी। तो बच्चों को भी खाने में थोड़ा मज़ा आएगा, अलग-अलग शेप में अगर हम इन्हें बनाते हैं तो बच्चे भी खुश हो जाते हैं।
सो देखिए इस तरह से हार्ट शेप में अब हम सभी जो शक्करपारे हैं इनके कट्स लगाएंगे। दोस्तों इससे पहले भी मैंने दिवाली के लिए स्पेशल मिठाइयाँ और स्नैक की रेसिपी अपलोड की हुई है चैनल पर। लिंक वैसे मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, तो आप चैनल पर चेक कर सकते हैं और अलग-अलग प्रकार की नई-नई स्वादिष्ट डिशेस इस दिवाली के लिए बना सकते हैं। तो बाकी बचे डो से भी हम इसी तरह से शक्करपारे हार्ट शेप में निकाल लेंगे। अब देखिए पूरे मैंने इस तरह से पेपर पर फैला कर रखे हैं, मतलब एक साथ पूरे मैंने पहले बना कर रखे हैं। अब हम इन्हें फ्राई करेंगे। तो ऑयल मैंने पहले ही गर्म होने के लिए रख दिया था। अब ऑयल का जो टेम्परेचर है बहुत हाई नहीं करना है हमें, मीडियम टेम्परेचर वाले, अ, टेम्परेचर वाले ऑयल में हम ये जो शक्करपारे हैं एट ए टाइम कढ़ाई में जितने आएंगे उतने डाल देंगे और अभी हमें इन्हें छेड़ना नहीं है। तो लगभग पाँच मिनट हो जाए तब हम हल्के हल्के हाथों से आप देख सकते हैं इस तरह से हम शक्करपारों को इस ऑयल में चलाएंगे ताकि ये टूट न जाए। और इन्हें हमें खस्ता होने तक मीडियम टू लो फ्लेम पर ही फ्राई करना है। गैस फ्लेम जो है बिल्कुल भी हाई पर ना हो, इस बात का ध्यान रखना है, नहीं तो शक्करपारे ऊपर से तो ब्राउन हो जाएंगे लेकिन अंदर से कच्चे रहेंगे तो बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगेंगे, खस्ता नहीं बनेंगे। सो चलिए देख लीजिए हमने इसे इस तरह से गोल्डन कलर पर फ्राई कर लिया है। तो टोटल मुझे दस मिनट लगे हैं इन शक्करपारों को फ्राई होने के लिए। आप ज़्यादा क्वांटिटी में बनाना चाहते हैं तो बड़ी कढ़ाई रख दीजिए और जो क्वांटिटी हमने बना दिखाई है यहाँ पर शक्करपारे बनाने के लिए, तो जो इंग्रेडिएंट हैं आप बढ़ाकर भी ले सकते हैं। चलिए बाकी बचे शक्करपारे भी हम इसी तरह से गोल्डन कलर पर फ्राई कर लेंगे मीडियम टू लो फ्लेम पर। तो दोस्तों वीडियो ख़त्म होने से पहले इस प्यारी सी रेसिपी के लिए एक लाइक कर दीजिएगा और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करिएगा। और हाँ, हार्ट शेप वाले इस shakkar pare ki recipe आपको कैसी लगी इसके बारे में मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए, क्योंकि मुझे आपके प्यारे प्यारे कमेंट्स का इंतज़ार रहता है। सो देखिए यहाँ पर हमने सभी शक्करपारे तैयार कर लिए हैं। एक मैं आपको यहाँ पर तोड़कर भी दिखाऊंगी ठंडा होने के बाद ये कितने खस्ता बनते हैं। तो पूरी तरह से ठंडे हो जाए तब आप इसे एयरटाइट कंटेनर में भरकर, आ, कम से कम दो हफ्तों तक भी चला सकते हैं। सो देखिए यहाँ पर शक्करपारे रेडी हैं, ठंडे भी हो गए हैं, तो इसे मैं तोड़कर भी दिखाती हूँ कितने लेयरदार और एकदम खस्ता बने हैं। इतने खस्ता के मुंह में जाते ही पिघल जाए। तो चलिए फिर से मिलेंगे ऐसे ही नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय और थैंक्स फॉर वॉचिंग।